अगर ये स्थीती है तो ये बहुती दुखत स्थीती है और sorry to say पटना में जितने लोग रहते हैं सब तो पटना से बाहर यानी बिहार से बाहर रहते हैं और पटना में जो लोग रहते थे वो सारे गाउं के हैं तो आप सोची ये हालत क्या है कि लोगों को अपने घर परिवा जोड़के रोजकार के लिए बाहर जाना पड़ता है और जब वो फेस्टिबल में जैसे कि हम सब जानते हैं कि छट एक महा पर्व है और ये इस्ट इंडिया का सबसे बड़ा तेहर है और गर मैं बिहार की बात करूँ तो 14 करोर बिहार वासियों की ये सबसे बड़ा पावन पर्व का पूरा साल इंतजार रहता है और दुखी बात तो ये हैं कि जो बिहारी बिहार के बाहर रहते हैं आज उनको बिहार में आने के लिए ट्रेन हो या कोई भी आपके सवारी के थूँ जब आपको अलग-अलग प्रांच से जब वापस आ रहें तो उनको ट्रेन में धक्के मुक्य के साथ एक सफोकेशन सांस रुख जाने वाली स्थिती में लोग ट्राविल कर रहें बड़ी दुख की बात है कि हमारे जाती है जनगना करते वक्त मुझे समझ नहीं आता है Honorable CM साब का कहना है कि Reservation भाई आप Reservation को जो करना है कीजे लेकिन जो बिहारी इतने दिनों से इंतिजार कर रहे थे चछट पर्व की और वो जब अपनी घर वापस आ रहें तो उनके लिए कोई अलग से बंदोबस्त आपने क्यों नहीं किया अगर आप उनके बारे में 10% भी सोचे होते तो मुझे ऐसा लगता है कि आज आपको ये बोलना नहीं परता है कि बिहार में आरक्षन चाहिए या फिर बिहार को एक विशेश राज्य का दरजा मिलना चाहिए इससे यही साबित होता है कि maximum बिहारी जो बिहार में रहने वाले जादा तर लोग बाहर में यहाँ पे नौकरी या development नहीं होने के बज़े से बाहर में जाके अपने परिवार का पेट पालते हैं दुख की बात तो यह है honorable CM of बिहार आप विदान सभा में जाके आप sex के उपर उल्जिलूल बात जरूर करकर सकते हैं लेकिन हमें ऐसी मुख्य मंत्री की जरूरत नहीं है हमें ऐसे मुख्य मंत्री चाहिए जो एक visionary हो जो बिहारियों के लिए सोचे जो बिहार के लिए सोचे और जो चारो तरफ जो एक भायवर स्थिती जो चटपुजा से पहले बनी हुई है लोग घर नहीं आपके डंग से आ पा रहे है लोगों को ट्रेन नहीं मिल रहा है लोगों के लिए ट्रेन में लोग धक्का खाके लड़ जगर के लाठी चार्ज तक आपको करना पढ़ रहा है अगर ये स्थिती है तो ये बहुत ही दुखत स्थिती है और sorry to say पटना में जितने लोग रहते हैं सब तो पटना से बाहर यानी बिहार से बाहर रहते हैं और पटना में जो लोग रहते थे वो सारे गाउं के हैं तो आप सोचिए हालत क्या है कि लोगों को अपने घर परिवार छोड़ के रोजकार के लिए बाहर जाना पड़ता है और जब वो फेस्टिबल में अपने घर आना चाहते हैं तो उनको आने के लिए आपने कुछ विशेश इंतिजाम भी नहीं किया लेक अपने दिल से मैं उनको आगरा करूंगी कि आपको सुबुधी प्रदान करें ताकि आप बिहार के लिए बिहार बासियों के लिए कुछ अच्छा कुछ बड़ा और एक विजन लेके आप आए